Janet, are you all right?
Stop calling me Janet.
Who's there?
भूत प्रेत कैसे इंसानों को दिखाई देते हैं और कैसे भूत प्रेत इंसान या जानवर का रूप धारण करते हैं, यही मनोवैज्ञानिक सच्चाई आप आज इस वीडियो में जानने वाले हो। इसके लिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। मैं Rajender Jodhpuria मनोवैज्ञानिक आपके लिए भूत प्रेत से संबंधित मनोवैज्ञानिक जानकारी लेकर आया हूं। भारत के अंदर पिचासी प्रतिशत लोग मानते हैं कि भूत प्रेत होते हैं और लगभग तीस प्रतिशत लोग ये दावा भी करते हैं कि उन्होंने जीवन में कभी न कभी भूत प्रेत देखा है या उनका आमना सामना हुआ है। और बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो इस दावे को सिरे से नकार देते हैं और ऐसे कुछ लोग भी हैं जो भूत प्रेतों से बात तक करवाने का दावा भी करते हैं। लेकिन आज हम यही जानेंगे कि कैसे इंसान के सामने भूत प्रकट होता है। इसके लिए आप अपने अनुभवों को याद करें, क्योंकि बचपन से लेकर आज तक आपके पास इस विषय से संबंधित बहुत सा डेटा है, बहुत सारी कहानियां आपने सुनी हैं, बहुत सारी फिल्में इससे संबंधित देखी हैं, टीवी सीरियल देखे हैं। तो वो डेटा आपके अचेतन मन में फाइल के रूप में या फोल्डर के रूप में सेव पड़ा हुआ है। याद करें अपने जीवन के उस अनुभव को जब आप अकेले थे, रात को अकेले थे, क्योंकि भूत प्रेत दिन में दिखाई नहीं देते हैं, ये रात के अंधियारे में ही दिखाई देते हैं। अंधेरी काली रात में ही भूत देवता प्रकट होते हैं और खास करके तब ये इंसान के सामने आते हैं जब इंसान अकेला हो। इंसान किसी के साथ हो तो भूत प्रेत आने की हिम्मत भी नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं, इसके पीछे अलग मनोविज्ञान है। लेकिन आप अपना अनुभव याद करें कि आप या तो अकेले रास्ते पर जा रहे हैं या घर में अकेले हैं, क्योंकि आपने ये सुना हुआ है, कहानियों में, टीवी सीरियल में देखा हुआ है कि भूत प्रेत अकेले होने पर दिखाई देते हैं या कोई दूसरा आ जाए तब वो गायब हो जाते हैं। जैसे कि भूत प्रेत को भी डर लगता हो कि दूसरा कोई आ गया तो आप भाई भाग जाओ, ऐसे ही भागते हैं।
अकेले आप थे तो अकेले में इंसान की जो सेंसेस हैं वो ज़्यादा एक्टिव हो जाती है। अब आपके मन में वो डाटा पड़ा हुआ है भूत वाला, तो वो सारी फाइलें ओपन होने लग जाती हैं, वो चेतन स्तर पर आ जाती हैं और आप बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हो जाते हो, अलर्ट, सतर्क हो जाते हो। घड़ी की आवाज़, सुई के चलने की आवाज़ भी हथौड़े जैसी मालूम पड़ती है। कहीं से हवा आ जाए तो हवा भी शरीर पर स्पर्श का अनुभव दे जाती है। तो ऐसे में बाहर से कोई कुत्ते की आवाज़ आई, कोई उल्लू की आवाज़ आई और हवा के झोंके ने खिड़की को खोल दिया, तो वो खिड़की के खुलने की आवाज़ बहुत तेज़, बहुत साफ सुनाई देती है और आपको लगता है कि कोई है, पर्दे के पीछे कोई ना कोई है। हवा आती है, पर्दा खुलता है तो आपको लगता है कि कोई आ गया है। आपकी आंखें बड़ी-बड़ी हो जाती है। आप अकेले हैं तो दुबक जाते हैं, शरीर पूरा सिकुड़ जाता है, लेकिन सेंसेस एक्टिव हो जाती है। तो उस समय हल्की सी हवा जहां पर टकराएगी वो आवाज़ का रूप धारण कर लेती है। इसके अलावा कोई अन्य जो किरणें हैं या कोई ऊर्जा है, ऊर्जा किसी ऑब्जेक्ट से टकराती है, कोई भी आवाज़ आती है, वो भूतों की आवाज़ में बदल जाती है और आपको कुछ सुनाई देने लग जाता है। शीशे पर कोई आकृति दिखाई देने लग जाती है, खिड़की पर कोई है, कोई देख रहा है, ऐसा भी महसूस होने लग जाता है। तो ये क्यों होता है? वास्तव में खिड़की पर कोई नहीं है, शीशे पर कोई नहीं है, लेकिन आपके मन के अंदर जो भूत बैठा हुआ था वर्षों से, किससे, कहानियों से, टीवी सीरियल से, वो मन से बाहर आ गया और खिड़की और शीशे पर चला गया। वो आपका मन ही है जो आपको दिखा रहा है, बाकी भूत नहीं है। क्योंकि अचेतन मन में बहुत सी पावर है, इसमें कल्पना शक्ति इतनी ज़्यादा है जिसकी कोई लिमिट नहीं है। तो जिस इंसान की जितनी ज़्यादा कल्पना शक्ति होती है वो उतना ही ज़्यादा बारीकी से या स्पष्टता से भूत के दर्शन कर पाता है। आजकल तो भूतों ने भी ट्रेंड बदल दिया है। पहले एक ज़माना था जब भूत प्रेत काले हुआ करते थे, डरावने। फिर साड़ी वाली औरत भूत बन के आई, हाथ में मोमबत्ती है। उसके बाद बूढ़े बच्चों के भूत आने लग गए। तो ऐसे नए नए किस्से, नई नई कहानियाँ आती रहती हैं, लेकिन भूत प्रेत का कोई अस्तित्व इस दुनिया में नहीं है। ये हमारे मन का ही प्रोजेक्शन है, जो हमारे मन के अंदर पड़ा हुआ है वही डर में या अकेलेपन में, अंधेरे में सामने प्रकट हो जाता है। बस यही सच्चाई है।
लेकिन फिर भी लोग दावा करेंगे कि उन्होंने देखा है, वो देखा है उन्होंने, लेकिन रियल में वहां कुछ नहीं था, वो उनका मन ही है जो उन्होंने देखा, वो उनके अंदर का ही प्रक्षेपण था जो बाहर आकृति के रूप में प्रकट हो गया। तो जिसके अंदर जानवर का भूत बैठा हुआ है उसे जानवर दिखाई देते हैं, या कुदरती कोई जानवर, जंगली जानवर घर के आसपास आ जाता है तो आपको लगता है कि भूत जानवर बन के भाग गया। कोई इंसान आ जाए तो लगता है इंसान का रूप ले लिया। ऐसे रूप बदलते रहते हैं। लेकिन मैं मनोवैज्ञानिक होने के नाते सच्चाई से ये बता रहा हूँ कि भूत प्रेत का अस्तित्व हमारे अचेतन मन के अलावा कहीं नहीं है। जिसका जितना ज़्यादा ज्ञान है उसके लिए भूत उतना ही साकार है, और जो ज्ञानी है उसके लिए सब कुछ स्पष्ट है।